आप सभी साथियों को मेरा जोहार। आज हम बात करने वाले हैं वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड WCL के बारे में, जो 2022 में निकाला गया था वैकेंसी, उसके बाद 2023 में फिर से निकाला गया वैकेंसी। इसके ऊपर में पूरे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, ताकि आप जो लोग सोच रहे हैं कि इस वैकेंसी को भरें तो क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसको समझिएगा और कौन लोग इसको भर सकते हैं, क्या क्या मतलब हर एक चीज़ समझाने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहली बात कि आज 19 तारीख है, ये जारी किया गया 19 तारीख को। जैसे ही एनसीएल की परीक्षा खत्म हुई उसके कुछ देर के बाद में ये नोटिस सभी स्टूडेंट के व्हाट्सएप ग्रुप में, Telegram Group में सर्कुलेट होने लगा। तो बच्चे के मन में कन्फ्यूजन है कि ये नोटिस क्या फेक है कि रियल है। तो फिर मैं उसको क्लियर कर देता हूँ कि नोटिस आपको कहाँ से मिल सकता है, ठीक है। एक तो मैं Telegram Group से आपको ये मिल सकता है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप डायरेक्टली चाहे तो खुद से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। आइए हम लगाते हैं गूगल क्रोम में। पहले गूगल क्रोम में आपको लिखना है डब्ल्यू सी एल, ऐसे लिखिएगा। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है डब्ल्यू सी एल मतलब वेस्टर्न कॉल डॉट इन, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद में आप डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं कर लेता हूँ। डेस्कटॉप साइट को क्या करता हूँ मैं ऑन कर लेता हूँ। ये मैं इसलिए दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ सके कि जब भी कोई नोटिस आएगा, जब भी कोई इससे रिलेटेड कुछ और अपडेट्स आता है तो वो कहाँ से मिलेगा। हो सके हम टाइम में वीडियो नहीं बना पाए, बट क्या है कि आप खुद से देख सकते हो। इसमें एक सेक्शन है कैरियर सेक्शन, आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है कैरियर सेक्शन। इस कैरियर सेक्शन आपको बेसिकली क्लिक करना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। फिर जैसे कि क्लिक का क्या है, requirement और परसेंटेज, रिक्वायरमेंट पे क्लिक कर दिया। उसके बाद में जो नोटिस अभी सर्कुलेट हो रहा है वो नोटिस रियल है, वो नोटिस यहाँ पे देख सकते हो आपको डिस्प्ले भी हो रहा है जो ऑफिशियल वेबसाइट में, ठीक है। Employment notification for the post of mining sirdar in technical and survey surveyor grade C, ये लिखा हुआ, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं अपने नोटिस पर। ये जो निकाला गया वैकेंसी बेसिकली 2022 में निकाला गया, 23 में फिर से निकाला गया, इसलिए निकाला गया होगा बहुत सारे बच्चे जो पिछले बार थे डब्ल्यू सी एल एग्जाम के समय में ई का एग्जाम भी हुआ, दोनों का रिजल्ट सेम टू सेम आगे पीछे ही आया। तो बहुत से बच्चे क्या कि दोनों में क्वालिफाई कर चुके थे। बहुत सारे बच्चे क्या कि इस साल ज्वाइन के डब्ल्यू सी एल को छोड़ चुके थे। उस कंडीशन में वैकेंसीज कुछ बच गया था, साथ में कुछ बैकलॉग वैकेंसीज पड़ी हुई थी, इसलिए निकाला दोबारा से डब्ल्यू सी एल। आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, चाहे बच्चे फील्ड वर्क वाले हो, चाहे बच्चे डिप्लोमा वाले हो या बीटेक वाले हो। अब समझते हैं कि कौन कौन लोग इसमें एलिजिबल है। टोटल पोस्ट कितना है? टोटल पोस्ट आपको 107 पोस्ट है। जनरल का 43 है, डब्ल्यू एस का 11 है, O B C N C L का 29 है, एस सी का 16, एस टी का 8, मतलब टोटल वन वन जीरो सेवन post है। क्या है भाई पोस्ट का नाम? तो mining sirdar in technical and supervisory grade C, मतलब आपका ज्वाइनिंग ग्रेड सी लेवल पे होगा, ठीक है। ये कैडर स्कीम द्वारा जारी किया जाता है, उस पर आपको ज्वाइनिंग होगा। क्या क्या मांगा गया है? मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट आपके पास है तो वो दीजिए, और अगर वो नहीं है तो इक्वावेलेंट, मतलब ऐसा कोई सर्टिफिकेट जो टेंथ का ही बराबरी इक्वल वैल्यू रखता है वो सर्टिफिकेट, ठीक है। साथ में क्या valid mining sirdar certificate of competency issued by D G M S, मतलब कि अगर आप फील्ड वर्क से सरदारी की पढ़ाई किए हो, या फिर सरदारी का पढ़ाई नहीं भी की हो, आपके पास एक्सपीरियंस और आपने एग्जाम एग्जाम देकर आप सरदार सर्टिफिकेट ले चुके हो डीजीएमएस से, तो आप इसके लिए एप्लीकेबल हो। फील्ड वर्क वाले बच्चे इसके लिए एप्लीकेबल है। अगर आप फील्ड वर्क से नहीं हो, आपने क्या किया डिप्लोमा या फिर बीटेक की पढ़ाई की, तो भी इसके लिए एप्लीकेबल हो। डिप्लोमा से किया तो diploma in mining engineering certificate देना है, फिर क्या लिखा हो valid overman certificate of competency issue by DGMS, ये देना है, ठीक है। ये हो गया बी में। बी में या तो फील्ड वर्क वाला ये दे देंगे सरदार सर्टिफिकेट, या फिर आपको डिप्लोमा वाला और साथ में ओटी लगा देना है। फर्स्ट नंबर आपको देना ही देना है। फिर क्या लिखा हुआ है थर्ड नंबर सी में गैस टेस्टिंग का सर्टिफिकेट, मतलब जीटी सर्टिफिकेट आपके पास होना ही चाहिए, चाहे वो फील्ड वर्क वाले हो या चाहे वो डिप्लोमा या बीटेक वाले हो। फिर लिखा हुआ वैलिड फर्स्ट एड सर्टिफिकेट, ठीक है, ये देना है। ये हो गया आपका डॉक्यूमेंट्स के बारे में। अब हम आ जाते हैं सुपरवाइजर के बारे में। बहुत सारे बच्चों के मन में कंफ्यूजन है कि हाँ क्या है इसमें जो एक वर्ड लिख दिया है diploma in mining and mine surveying, इसमें क्या जो बच्चे माइनिंग से क्या वो सर्वेयर बन सकते हैं? तो नहीं, इसमें समझना होगा आपको कि सर्वेयर बनने के लिए सर्वेयर सर्टिफिकेट्स ऑफ कॉम्पिटेंसी चाहिए आपको। ये सर्टिफिकेट किसको इशू होता है? जो बच्चे सिविल की पढ़ाई करते या फिर जो बच्चे आपका फील्ड वर्क से होते या फिर वो ऐसे बच्चे जो बच्चे डिप्लोमा इन माइन सर्वेइंग की पढ़ाई किए हैं। जैसे हम लोग माइनिंग इंजीनियरिंग पढ़ाई करते हैं, उस तरह एक ब्रांच होता है माइनिंग सर्वेइंग करके, surveying in mining, mine surveying, वो पेपर्स अगर पढ़े होंगे वो ब्रांच पेपर से, तो ही बेसिकली ये आपको इशू होता है। आपके पास अगर है सर्वे सर्टिफिकेट तो इसके लिए आप एप्लीकेबल टोटल पोस्ट इसमें अट्ठाईस गो है, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं इसमें कि एक सबसे बहुत ये इंटरेस्टिंग बात है कि डब्ल्यू सी एल हमेशा 2022 में जो वैकेंसी निकाला था उसमें भी लिख दिया था कि वो अनरिस्ट्रिक्टेड वाले को ही जॉब देगा, उसी का एग्ज़ाम लेगा, उसी को फॉर्म भरने की सलाह दिया था। उसी प्रकार दोबारा जो जारी किया गया 2023 में आज के दिन, इसमें भी साफ साफ लिख दिया है कि वो रेस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट वाले का एप्लीकेशन को एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो एलिजिबल नहीं मानेगा उसको। लिखा हुआ है सिक्स नंबर पॉइंट में सेकेंड पेज में, candidate possessing restricted competency certificate are not eligible, मतलब कि आप अंडरग्राउंड से P D P T, P G P T किए होंगे, ट्रेनिंग किए होंगे, उसके द्वारा सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट आपके पास अगर है तो ही आप एप्लीकेबल है इसके लिए, ठीक है। ये हो गया टोटल आपका ये चीज़। हम्म, फिर लिखा हुआ है क्या क्या कि आपका जो पे स्केल होगा वो कितना होगा। देखिए अगर आप सरदार के पोस्ट में जाते हो तो आप कंपोनेंट पर्सन, आपको मालूम आपका सैलरी होगा इकतीस हज़ार आठ सौ बावन रुपया छप्पन पैसा पर महीना के हिसाब से। अगर आप जानते हैं सर्वियर में जाते हो तो चौंतीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये पैंसठ पैसा आपका ये मंथली का होगा। उसके बाद में धीरे धीरे बढ़ेगा, मगर छः महीना स्टार्टिंग का सिक्स मंथ जो आप सभी का होगा ये आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा। इसके बाद आप रेगुलाइज होइएगा तो आपका सैलरी भी बढ़ेगा, आपको अलग से अलाउंस भी मिलेगा। एज लिमिट क्या है तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो तीस साल है जनरल वालों के लिए और मिनिमम है अठारह ईयर। ये कब से काउंट होगा तो आपका तीस साल जो होगा नोटिफिकेशन के आने के दिन, मतलब आज का दिन तक में अगर आपका एज ये इसके बीच में है तो, तो आप फॉर्म भर सकते हो, और इससे अधिक या फिर इससे कम है तो ये आपके लिए वैकेंसी नहीं है। साथ में क्या एज रिलैक्सेशन दिया जाता है, जैसे जैसे हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट कंपनी है ये वाला, वो उसका हर एक रूल को फॉलो करेगा, जहाँ जहाँ रूल है आप खुद से पढ़ सकते हो। एस सी एस टी के लिए पाँच साल छूट है, ओबीसी के लिए तीन साल छूट है, ठीक है।
फिर लिखा हुआ सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है कि आपका रिटर्न टेस्ट होगा। रिटर्न टेस्ट मतलब कि आपका एग्जाम ओ एम आर सीट में होगा, ठीक है, ओ एम आर सीट में होगा। हो सके तो सी बी टी भी होगा, बस सी बी टी के बारे में कहीं मेंशन नहीं है, बट आपको समझा देते कि कहाँ ये चीज़ लिखा हुआ है। साथ में क्या है कि आपका सौ नंबर का एग्जाम होगा, नब्बे मिनट का समय मिलेगा आपको, सौ नंबर में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में देखने को मिलेगा। इसमें एक लाइन लिखा हुआ है, आप पढ़ते हो, इसमें लिखा हुआ है there will no negative marking for wrong response, मतलब कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं। फिर लिखा हुआ फुल स्टॉप क्या लिखा हुआ है, if the written test is conducted in offline mode question booklet will be provided along with O M R sheet. मतलब क्या लिखा, इफ अगर ओ एम आर सीट में एग्जाम होगा तो क्वेश्चन बुक आपको मिलेगा, बट if का मतलब क्या कि अगर, और अगर नहीं होता फिर सी बी टी का माध्यम से जो एग्जाम सब लोग ले रहे हैं, एन सी एल ले रहे हैं, एम सी एल ले रहे हैं, उसी प्रकार से ये भी एग्जाम ले सकता है। लिखा हुआ टोटल मैक्सिमम नंबर सौ है, मतलब सौ नंबर का एग्जाम होगा, सौ क्वेश्चन दिखेगा, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, नब्बे मिनट समय मिलेगा, मतलब टाइम कितना मिलेगा, टाइम मिलेगा नब्बे मिनट, क्वेश्चन आपका जो होगा वो सौ होगा। तो क्या पासिंग मार्क्स कितना है कि जनरल से है ई डब्ल्यू एस फिफ्टी नंबर लाइए पास हो जाइएगा। पास मीन्स नौकरी नहीं मिल जाएगा, पास मीन्स कि हाँ आपका नाम लिस्ट में होगा, सबसे लास्ट में होगा। और जैसे ही सौ नंबर में आप बहुत अच्छा लाते हो, नाइन्टी एट लाते हो, नाइन्टी नाइन लाते हो, हंड्रेड लाते हो जनरल का, नौकरी फिक्स है। तो आप ये बात जानते हो पहले से, ठीक है, कि कितना लाना पड़ता है कट ऑफ के तौर पर। ऐसा इसके बाद वीडियो बना के बताएंगे कट ऑफ के ऊपर में, पिछले साल क्वेश्चन पेपर के ऊपर में, वो तब जब आप लोग सपोर्ट कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच में और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। उम्मीद है आप लोग लाइक कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, ताकि मैं आगे की बातें आप सभी को आके बताता रहूँगा, ठीक है। फॉर्म का फ़ी क्या है, ग्यारह सौ अस्सी रुपये, मतलब फॉर्म का बेसिकली फ़ी एक हज़ार रुपया ही था, बट अठारह परसेंट जी एस टी जो लगता है सभी चीज़ों में, इसमें भी लग गया, तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये हो गया, ठीक है। उसके बाद में ये पेमेंट आपको ऑनलाइन नहीं करना, ये बात याद रखिएगा कि ग्यारह सौ अस्सी रुपये का पेमेंट आपको कहीं से भी ऑनलाइन नहीं करना, बल्कि डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा ये फॉर्म भराएगा। ये वाला फॉर्म एन सी एल की तरह, एम सी एल की तरह नहीं है कि आप वेबसाइट में गए, फॉर्म को भर दिए, काम खत्म, एडमिट कार्ड मिल जाएगा। नहीं, ये फॉर्म को भरने के लिए आपको थोड़ा प्रोसेसिंग से गुजरना पड़ेगा। कुछ ऑफलाइन है, कुछ ऑनलाइन है, दोनों को मिला के फॉर्म को भर के वापस आपको इसका जो ऑफिस है उसमें भी आपको पोस्टिंग से भेजना पड़ेगा, स्पीड पोस्ट के द्वारा। तो ये जो प्रोसेसिंग है पूरा, इस आप खुद से पढ़ के समझ सकते हो। ऐसे अगला वीडियो में बता दूंगा मैं कि क्या क्या इसका प्रोसेसिंग है, स्टार्टिंग का जो डेट है फॉर्म का वो कब से है, इसमें लिखा हुआ है ये फॉर्म स्टार्ट होगा आपका इक्कीस जनवरी से, जो ख़त्म होगा दस फरवरी तक, तक में, ठीक है। उसके बाद में क्या लिखा हुआ है कि लास्ट ये आपका हो गया। और कोई भी अपडेट्स के लिए डब्ल्यू सी एल का ऑफिशियल वेबसाइट में आप बने रह सकते हैं। और कोई भी तरह का प्रश्न है, मन में शंका है, तो उसके लिए दिए गए हेल्पलाइन नंबर पे दिए गए समय के बीच में, दिए गए दिन के बीच में आप संपर्क करके अपना बातों को रख सकते हैं। उसमें नंबर दिया हुआ कॉन्टैक्ट फॉर क्लैरिफिकेशन, ठीक ना। याद रखिएगा कि एम सी एल में भी मांगा गया है अनरजिस्टर्ड सर्टिफिकेट और डब्ल्यू सी एल में भी यही कहानी है। अब आने वाले समय में यही चीज़ होने वाला है, ठीक है। केवल N C L E C L में ही अलाउंस मिला ये दो सालों के बीच में, ये बाईस और तेईस में कि हाँ आप भर सकते हो।
ये रहा पूरा अपडेट्स। इसका <coughs> ऑफिशियल पीडीएफ को आप चाहो तो सिंपल वे में मेरे टेलीग्राम में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, सॉरी, वहाँ आप ज्वाइन करो, वहाँ से पीडीएफ को पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। जो भी अपडेट्स इसके बाद होगा, जैसे कि क्वेश्चन किस तरह का आता है, कट ऑफ पिछले बार क्या गया था, लेवल क्या क्वेश्चन का होता है, कौन सा क्वेश्चन अधिकतर पूछता है, किस सेक्शन से पूछता है, मैं हर चीज़ को समझाने वाला हूँ, ताकि आप अगर फॉलो करते रहिएगा तो फिर लास्ट लास्ट में आपको किसी भी टीचर का द्वारा उनका नोट्स या उनका एमसीक्यू खरीदना नहीं पड़ेगा, खुद से आप तैयारी कर सकते हो। ठीक है, उम्मीद समझ में आएगा। समझ आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, छोटा सा छोटा सा भाई को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।